करीब 400 मिलियन सालों पहले समुंदर की गहराई में एक ऐसा जूराज करता था जिसकी बनावत और ताकत वेगयनिकों को आज भी हैरान करती है डंकलास्टियस एक ऐसी मचली थी जो कि अपने समय की सबसे खतरनाक और सबसे बड़े शिकारियों में से एक थी इसकी कुछ प्रजाती आते 30 फिट तक लंबी और 4 टन से भी ज्यादा वजनी हुआ करते थी इसकी सबसे खास बात इसका यह आर्मर है जो कि हड्यों से बना हुआ होता था ये कई हड्यों से जुड़ कर इसके शरीर पर एक बहुती शक्तिशाली कवज बनाता था जो कि बाकी शिकारियों से इसे सुरक्षित रखता था भले ही इसके मूग के अंदर शार की तरहा नुकिले दात नहीं होते थे लेकिन इसके कबच और जबड़े में लगे हुए ये दात किसी भी जुके दो तुकड़े कर देते थे जिसका bite force 80,000 pound PSI से भी ज्यादा का होता था ये इतने खतरनाक थे कि अपने ही प्रजाती के बाकी मचलियों को खा जाते थे लेकिन इनकी सबसे बड़ी कमजोरी ये थी कि ये बाकी मचलियों के मुकाबले बहुती धीमी गती से तेरते थे वही इनके समय के कई ऐसे जिव थे जो की climate change की budget से विलुप्त हो गए और उनी में से एक ये भी थे